नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। 2 जनवरी पौष अमावस्या बना अद्भुत संयोग, रविवारी महाअमावस्या, सूर्य के लोटे में डाल दें ये एक चीज, सात पुश्ते तक करेगी राज। दोस्तों 2022 की पहली अमावस्या इस बार 2 जनवरी दिन रविवार को है। यह पौष अमावस्या है। पौष अमावस्या का हिंदू धर्म में विशेष महत्व है। पौष अमावस्या के दिन स्नान, पूजा, जप और तप करने का विधान है। मान्यता है कि इस दिन गंगा स्नान कर पूजन आदि करने से व्यक्ति को अमोघ फल की प्राप्ति होती है। पितरों के लिए पिंडदान करने और दान आदि करने से उन्हें संतुष्टि मिलती है। अमावस्या तिथि भगवान लक्ष्मी नारायण और पितरों को समर्पित होती है और पौष मास की सूर्य पौष मास जो है सूर्यदेव और पितरों को भी समर्पित होता है। इस माह में पितरों की आत्मा की शांति के लिए श्राद्ध तर्पण करने का विधान है, इसलिए इस माह को छोटा पितृपक्ष भी कहा जाता है। पौष अमावस्या पितरों की कृपा प्राप्त करने के साथ साथ भगवान सूर्य की कृपा प्राप्त करने के लिए भी बहुत खास मानी जाती है, क्योंकि यह माह पितरों के साथ सूर्यदेव को समर्पित होता है। और इस बार की पौष अमावस्या तो बहुत ही ज़्यादा खास है, क्योंकि इस बार अमावस्या रविवार के दिन है और रविवार के दिन भी भगवान सूर्य नारायण को समर्पित होता है। साथ ही इस पौष अमावस्या पर सर्वार्थ सिद्धि योग बनने जा रहा है। इस योग में श्रद्धा पूर्वक किया गया कोई भी कार्य पूरी तरह से सफल हो जाता है। इसलिए दोस्तों, पौष अमावस्या और रविवार के दिन दिव्य और दुर्लभ संयोग पर भगवान सूर्य का पूजन अवश्य ही करना चाहिए। इस दिन भगवान सूर्य का पूजन करने से भगवान सूर्य अतिशीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं और अपने भक्तों को मनचाहा वरदान दे, देते हैं। दोस्तों, पौष अमावस्या और रविवार के इस शुभ संयोग पर भगवान लक्ष्मी नारायण और पितरों की कृपा प्राप्त करने के लिए भगवान सूर्य का पूजन करना अति आवश्यक है, क्योंकि सूर्यदेव प्रत्यक्ष देव हैं। सूर्यदेव की कृपा से ही व्यक्ति को मान सम्मान, उच्च पद और लंबी आयु, नौकरी प्राप्त होती है, स्वास्थ्य में लाभ होता है। सूर्य की कृपा से ही हमारे पितरों को भी मुक्ति मिलती है। सूर्यदेव की किरणों से ही हमारे पितृ भोजन ग्रहण करते हैं और तृप्त हो जाते हैं। इसलिए पितरों के पूजन का समय दोपहर का होता है। आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे अगर आप सूर्यदेव को जल चढ़ाने वाले लोटे में डाल दें, ये एक चीज देंगे तो इससे सूर्यदेव अतिशीघ्र ही आपके ऊपर प्रसन्न हो जाएँगे। साथ ही पितरों की भी कृपा प्राप्त होती है। बिगड़े कार्य बनने लगते हैं और हर हर क्षेत्र में सफलता मिलती है, क्योंकि रविवार के दिन सूर्यदेव को समर्पित होता है। आज के दिन सूर्यदेव का पूजन करने से सूर्यदेव की असीम कृपा प्राप्त होती है।
सूर्यदेव के साथ साथ भगवान विष्णु, माँ लक्ष्मी जी की और पितृदेव का आशीर्वाद प्राप्त होता है और सभी तरह के कष्टों और संकटों से भी मुक्ति मिलती है। दोस्तों, वीडियो के आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक, शेयर अवश्य कर दें। समस्त सृष्टि के ऊर्जा और प्रकाश का कारण सूर्य ही है। सूर्य को स्वास्थ्य, राज्य, औषधि, पिता तथा मान सम्मान खाद्य पदार्थ का कारक माना जाता है। सूर्यदेव से नाम, यश और कीर्ति राजपद मिलता है। किसी भी तरह के स्वास्थ्य की समस्या के पीछे सूर्य का ही होता है। रविवार के दिन सूर्य को जल चढ़ाने से विशेष लाभ होता है और सूर्यदेव को जल अर्पित करने का विशेष विधान भी है। धार्मिक दृष्टि से तो हम सूर्य को जल चढ़ाते हैं, लेकिन इसके फायदे भी बहुत होते हैं। आज हम आपके साथ बहुत सारी बातें करेंगे। देखिए, सूर्य पिता मान सम्मान सब कुछ कारक होते हैं। सूर्यदेव को रविवार के दिन जब आप जल चढ़ाते हैं तो विशेष वस्तु यानी विशेष वस्तु को दान भी करते हैं, लेकिन विशेष वस्तु डालकर ही आप जल चढ़ाएं तो विशेष लाभ होता है। सूर्यदेव की जो लोग पूजन करते हैं रविवार के दिन, उनके जीवन में शत्रु विरोधी उन्हें ज़्यादा परेशान नहीं करते, क्योंकि वो शत्रुओं पर विजय प्राप्त कर लेते हैं। सूर्यदेव की पूजन में भाग्य और राजयोग दोनों बनता है। तो आप सूर्यदेव को जल अर्पित करते हैं तो कुछ बातों का विशेष ध्यान भी रखना चाहिए। एक बात तो सबसे पहले जान ले कि सूर्यदेव को जब आप जल अर्पित करते हैं तो हमेशा ही तांबे के लोटे का ही यूज करिएगा। तांबे के लोटे से ही सूर्यदेव को जल अर्पित करिएगा, प्लास्टिक या फिर स्टील का यूज ना करें। कोशिश करें कि तांबे का ही हो। सूर्य को जब आप जल अर्पित कीजिएगा तो उससे विशेष प्रयोग होते हैं, विशेष तरीके होते हैं। सबसे पहले तो सूर्य देव, चूंकि इस बार की जो अमावस्या है रविवार के दिन पड़ रहा है, इसलिए इसे रविवारी अमावस्या भी कहते हैं। तो इस बार रविवारी अमावस्या के दिन सूर्यदेव को जल अर्पित करते समय आप पहले तो सबसे पहले सूर्योदय से पहले उठें। सूर्योदय से पहले उठकर आप स्नान ध्यान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। फिर आप एक लोटा ले लें, एक लोटा जल ले लें। लोटे में थोड़ी सी मिश्री डाल के सूर्यदेव को जल दें तो विशेष लाभ होता है। मंगल संबंधी समस्याएं खत्म होती है और विशेष लाभ होता है जीवन में। मान सम्मान की प्राप्ति होती है और मान सम्मान के साथ साथ यशों में वृद्धि होती है। रविवार के दिन एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, रविवार के दिन जब आप सूर्यदेव को जल अर्पित करिएगा तो आप चूंकि अमावस्या के दिन अगर रविवार पड़ जाए तो आपको एक लोटा जल ले लें, एक लोटे जल में काला तिल एक चुटकी डाल लें, एक चुटकी काला तिल डाल के और आप लोटे में डाल लें और सूर्यदेव की तरफ मुख करके आप सूर्यदेव को जल अर्पित करें और ओम सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप करें। ओम आदित्याय नमः इस मंत्र का भी जाप करें या फिर ओम सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप करें। और सूर्यदेव को जल वाले लोटे में काला तिल डाल के अगर जल अर्पित करें तो आपकी सात पुश्त तक रुपए पैसों में करेगी रात राज, सात पुश्त तक रुपए पैसों में कमी नहीं आएगी और गरीबी भूल जाएगी घर का रास्ता।
आपके घर में धन संबंधी समस्याएँ दूर हो जाएँगी। दोस्तों, इससे पितर देव भी प्रसन्न हो जाते हैं, क्योंकि सूर्यदेव को जब आप काला तिल डाल के एक लोटे जल में अर्पित करते हैं तो सूर्यदेव की कृपा विशेष बरसती, साथ ही साथ आपके जो पितृदेव हैं उनकी भी कृपा प्राप्त होती है, लक्ष्मी नारायण की कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों, एक लोटा जल ले लें, उसमें थोड़ा सा आपको एक चुटकी हल्दी डाल लेनी है। हल्दी डाल के आप अंजलि के सहारे सूर्यदेव की तरफ खड़े हो जाइए और चारों दिशाओं में अंजलि के सहारे छिड़काव करें। छिड़के इसके बाद आप वहीं पर खड़े होकर तीन बार घूमकर परिक्रमा करें। फिर सूर्यदेव को आप पूरा जल एक लोटा सूर्यदेव की तरफ यानी कि अर्पित कर दें, चढ़ा दें। सूर्यदेव को हल्दी डालकर यानी लोटे में जल चढ़ाने से विशेष लाभ होता है, मान सम्मान की प्राप्ति होती है, विशेष लाभ होता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार सूर्य की उपासना रविवार के दिन करने से विशेष लाभ होता है, मान सम्मान की प्राप्ति होती है, मन भी मजबूत रहता है, आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है। शीघ्र शीघ्र धन प्राप्ति के लिए सूर्य को जल देते समय जल वाले लोटे में ग्यारह लाल मिर्च डाल के सूर्यदेव को जल दें तो अतिशीघ्र धन की प्राप्ति होती है। अगर आप चाहते हैं कि गरीबी भूल जाए, घर का रास्ता, रोडपति भी बन जाए, करोड़पति, आने वाले सात पुश्त तक रुपए पैसों कमी ना हो, तो आपको सूर्यदेव को रविवारी अमावस्या के दिन एक लोटा जल लें, उसमें आपको ग्यारह लाल मिर्च के दाने डाल देना है और फिर आप सूर्यदेव को जल दे दें तो विशेष लाभ होता है, विशेष। या फिर आप चाहें तो लाल पुष्प अगर आपके घर में तो लाल पुष्प डाल के आप सूर्यदेव को जल अर्पित करें तो विशेष रूप से नौकरी, संतान, बिजनेस, व्यापार सब कुछ बाधाएं शांत होती है, शत्रुओं से भी मुक्ति मिलती है। तो अनेक प्रकार की चीज़ें आप डाल के सूर्यदेव को जल अर्पित कर सकते हैं। रविवार के दिन आप यानी कि थोड़ा सा गुड़ आप डाल के एक लोटे जल में और सूर्यदेव को जल अर्पित करें तो विशेष लाभ होता है। दोस्तों, रविवारी अमावस्या के दिन ये एक यानी छोटे छोटे प्रयोग जरूर करिएगा। दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय सूर्यदेव।